नमस्कार साथियो आज की इस वीडियो में जानेंगे कि ब्लड कलेक्शन कैसे किया जाता है ब्लड कलेक्शन करने के लिए क्या क्या चीश की जरूरत होती है और ब्लड कलेक्शन करके कहां पर इसको रखा जाता है तो ब्लड कलेक्शन करने के लिए सबसे पहले हमको या गलब्स की जरूरत होती है, चौथा नमबर आपको एलकुहल पैड की जरूरत होती है, जिसकी सहयता से क्या करते हैं कि स्कीन को क्लीन करते हैं, बैक्टरिया या कोई इनफेक्शन नहीं होने के लिए, तो सबसे पहले हम ट्विनिकेट के बांध देंगे, बांधने के बाद हम इंजेक्शन को इंसर्ट कर देंगे, इंसर्ट करने के बाद हम बलड को कलेक्शन कर लेंगे, कलेक्शन करने के बाद हम बलड कलेक्शन ट्यूब में बलड को रख देंगे, और दोस्तों तो अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो चैनल को आप सब् बें में कभी डूड़ दाल तो आपको नोटिफिकेशन की रूपने प्रावत हो सके, नवस्कार दोस्तों, तो आए हम देखिए, आए हम इस बलड को हम ट्यूब में डाल रहे हैं, तो ट्यूब में डाल दिये हैं, थोड़ा देर ही बचा हुआ है, थोड़ा बलड ही बचा आए हुआ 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